वेरी गूड इनिंग स्टुडेंट स्टुडेंट आज का जो हमारा टोपिक रहेगा हम लोग दो फाइलम कम्प्लीट करेंगे एक स्टैनोफोरा एक प्लैट्री हेलमिन्तस हम लोगोंने एनिमल किंगनम स्टार्ट करखा था और उसके अंदर हमने लास्ट लेक्शर के अंदर बेटा दो हमारे कर चुके थे एक पॉरिफेरा और एक नाइडेरिया ठीक है इन दोनों के बारे में हम लोग पढ़ चुके थे और इनके बारे में अगर मैं थोड़ा सा recap करवाँ तो हम लोगों देखा था night area के अंदर हम लोगों देखा था कि जो jellyfish है ठीक है इनके अंदर nerve net आ गया था ठीक है hydra के अंदर nerve net आ गया था और अगर मैं बात करता हूं तो इनके अंदर दो तरे की आपकी body थी ठीक है इनके अंदर gastrovescular cavity आई थी यह चीज़ important थी ठीक है और इनके अंदर जो circulatory system था वो आपका इन cells की वज़े से ही हो रहा था कौन सी cells की वज़े से यह जो आपके gastrovescular cavity के अंदर cells थी इनी की वज़े से हो रहा था ठीक है और sensitivity आई थी night area के अंदर इससे पहले sensitivity नहीं थी पोरिफिरा के अंदर ठीक है और इसके अंदर आपका जो previously अगर मैं बात करता हूं तो जो body है वो radial type की चल रही थी ठीक है night area के अंदर तो बेटा इनी चीजों से हम लोग आग एक तरफ बढ़ेंगे ठीक है जो main important बात थी इससे पहले कि आपकी जो night area है उसके अंदर क्या क्या चीजे नहीं आई थी वह यह आई थी कि नर्व का net आ गया था एक तो nervous system नहीं आया था सिर्फ नर्व का net आया था दूसरा इनके अंदर जो digestion है वो indigestion हुआ था और mouth और जो एनस है उनका एक ही क्या था रीजन था जहां से वो pass on हो सकते थे ठीक है उसके बाद बेटा बात करते हैं हम लोग आज हमारे phylum की जिसको हम बोलते है श्टैनोफोरा जो श्टैनोफोरा होते हैं बेटा आपने कई पर देखा होगा कि जो basically आप जब जो diverse होते हैं आपने देखा होगा कि जब इस पे national geography पर आपने देखा होगा नीचे जब diverse जाते हैं तो कई ऐसे organism आपको देखने को मिलते हैं जो बहुत ही ज़्यादा बाइलूमेंस होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा चमकीले होते हैं ठीक है उसमें बेटा एक हमारा आता है स्टैनोफोरा स्टैनोफोरा बेसिकली बेटा इसके अंदर बेटा जो जब इसके उपर sunlight पढ़ती है तो यह बेटा rainbow color का जैसा जैसे rainbow होती है उस color का appear होता है ठीक है इनको हम बेसिकली बेटा सी गोसबैरीज और कोंब जैली या सी वोलनट के नाम से भी जानते हैं ठीक है इनके अंदर बेटा इनके अंदर बेटा इनके अंदर बेटा यह जो बेसिकली आपके marine sea water के अंदर आपका present होता है ठीक है उसके बाद उसके बाद यह जो bylumicence है ठीक है यह जो bylumicence है यह इनकी एक बेटा आपकी कैसी property होती है यह एक इनकी separate property होती है यह एक इनकी जो इनको well mark करती है ना कि यह property दो इनके अंदर होती होती है जो अलग इनको separate बनाती है वो इनकी Bionic Science property होती है ठीक ना जो body होती है बेटा वो इनकी soft और jelly-like होती है बिल्कुल soft और jelly-like होती है ठीक ना और अब जैसे पहले आप जैसे पहले night area के अंदर देखा वैसे ही इनके अंदर बेटा radial symmetry देखने को मिलती है और जैसे night area diploblastic था वैसे ही यह क्या होता बेटा diploblastic होता है ठीना diploblastic होता है digestive जो होता है बेटा digestion जो होता है वो भार भी होता है मतलब chemical secret करके food को भारी digest करके फिर अंदर लिया जाए और अंदर भी इनके अंदर होता है दोनों तरीके का आपको digestion देखने को मिलेगा इनकी बोड़ी पे बेटा इनकी बोड़ी पे आपको इनकी बोड़ी के उपर आठ तरीके की बेटा आपको ऐसे ciliary comb दिखेगी आपको 4 यहाँ पे दिख रहे ही न ऐसे ही चार कहाँ पे होते बेटा इनके पीछे की तरफ होती है आठ ciliary comb plate आपको इसके बोड़ी के उपर बेटा देखने को मिलती है ठीक है यह बेसिकली बेटा इनके अंदर जो skeleton system होता है activity system होता है respiratory system होता है यह बेसिकली बेटा आपका absent होता है जो sexual reproduction होता है इसमें जो fertilization होता है बेटा बाहर होता है मतलकि जो fertilization होता है वो बोड़ी के बाहर होता है ठीक है बोड़ी के बाहर होता है और यह बेसिकली बेटा carnivores होते है क्योंकि इनके पास बेटा two tentacles present होते है अभी मैं आपको और सेपरेट करके दिखाता हूँ, इनके पास ये टेंटिकल्स होते हैं, तो ये टेंटिकल्स होते हैं, इनकी बोडी के उपर, ये टेंटिकल्स क्या करते हैं, ये इनको जब भी कोई इनको प्रे वगरा दीखता है, तो ये टेंटिकल्स क्या करते हैं, ये आ जानते हैं , लैजो सेल्स, नाम से जानते हैं। गडत लावा हरता हैं , फोलाल। ह karış स्सुल्य इसको जाना जाता है सालेग्ट के नाम से इसको जाना जाता है ठीक है और चालेज अलस होती है इसका जो मैन प्रोपर्टी वो यह थी कि यह जो ईए पहला दुइसे इस तरीके लाइट इस त्रेश इसके उंदर प्रिजेन होता है एक्सth श्रप्लेटि और हल्म एक्स को जानते को शौता है दूसरी बात इस तरीके से बिलकुल उपर कुछ नहीं है नीचे ही जो है आपके चिपके हुए है इस तरीके से है बिलकुल तर्ती से लगे हुए बिलकुल आर्थ के साथ ठीक है ये जो है बेटा बेसिकली आपकी इसलिए बेटा मैं इसकी बोड़ी को क्या बोलता हूँ दोर्सो वेंटरल दोर्सो वेंटरल फ्लेटन बोलता हूँ उपर की जो सर्फेस होती है वो तो होती है आपकी दोर्सल सर्फेस और नीचे की जो सर्फेस होती है बेटा नीचे यह बेसिकली बेटा यह जो है यह आपके बेटा पैरसाइट के रूप में आपके में जो है यह फेमस है कि यह लोग पैरसाइट के रूप में जनम लेते हैं मतलब पैरसाइट के रूप में रहते हैं दूसरे और गेंजम के ऊपर डिपेंड रहते हैं दूसरों का नुक्षान अंदर बिटा bilateral symmetry होती है कि अगर आप इनको बीच में से सिर्फ एक ही plane से काट सकते हो जिससे यह बराबर बराबर कट सकता है यहां से question आता है कि कहां से आपकी bilateral symmetry सिरू हुई है वो answer जाता है बिटा प्लेटी हल्मिंथस उसके बाद बीचा दूसरा question यह बनता है कि आपका इससे पहले आम ने देखके आये कि कैसी थी diploblastik आपकी layer जो है diploblastik थी इनके अंदर बेटा layer जो है वो कैसी आती है ट्रिप्लो ब्लास्टिक आती है लेयर जो है वो बेटा कैसी आती है ट्रिप्लो ब्लास्टिक आती है दूसरा कोशन यहीं बनता है कि ट्रिप्लो ब्लास्टिक लेयर बेटा कहां से शुरू होती है आपकी प्लैटी हेलमिंतस से शुरू होती है तीसरा कोशन बनता है इनके अं परोपर सीक्वेंस होता है जहां पर एड होता है और जहां पर टेल होती है तो इसलिए इस प्रोसय को बोलता हूं पर्टा सिफेलजयशन तो यह भी कोशन आता है कि किस और मैं प्लाटि हल मन स्थेल मलां। देखो तीन कोष्चन मैंने बहुत बड़िया बड़िया आप लोग को बताए है कि एक तो पूछा जाता है कि आपका ट्रिप्लबलास्टिक कहां से सुरू हुई बाइलेटरल सिमेटरी कहां से शुरू हुई और आपकी सिफैलाइजेशन कहां से शुरू हुई ठीक है उसके बाद बेटा इनके पास जो है तीनो लेयर एक्टोडर्म, मीजोडर्म और अंडोडर्म आपकी परजेंट होती है ठीक है इनके अंदर बेटा स्केल्टन सिस्टम जो है जो रेस्पिरेटरी सिस्टम अगर मैं गैसे एक्सचेंज के बाद करता हूँ तो बेटा वो स्किन से ही हो जाता है क्योंकि ये बेटा बिल्कुल फ्लैट होता है फ्लैट होने से क्या होता है इनका सर्फेस एरिया बहुत ज़्यादा हो जाता है अगर बिटा surface area आपका ज़्यादा हो जाता है ना तो उन organism की अंदर की volume तो कम है और surface area बहुँ ज़्यादा है इसलिए वो body से ही क्या कर लेते हैं gas exchange कर लेते हैं ऐसा कोई respiratory system हमें देखने को नहीं मिलता नहीं इसका scleratory system हमें देखने को मिलता है ठीक ना उसके बाद बिटा हम लोग बात करते हैं अगर मालों इनके excretory system की बात करता हूं excretory system excretory system जो होता है इनके अंदर आपको एक अलग तरीके की cells पर जेंट होते हैं इनके एक्स क्रेटरी सिस्टम में इनको हम बोलते हैं वह बिता एक्स क्रेशिन का काम करती है जो वेस्ट मेचल जो आपका आया है वह धिको इनकी जो बोडी है वो तो है तो blind sack जैसी अभी तक इनके अंदर tube in tube नहीं आया है है तो blind sack जो body organization है वो है तो blind sack लेकिन इस से लेकिन क्या है excretory system है तो मतलब आपका mouth जो है वहाई से ही क्या होगा आपका जो excretion है वो आपका निकलेगा मैंने आपको कई वर बता चुका हूँ blind sack क्या है ठीक है और first lecture के अंदर मैंने आपको सारी चीज़े बताई थी कि किन basis पर हम लोग division कर लें bilateral symmetry क्या है ठीक है diploblastic क्या है triploblastic क्या है blind sack क्या है यह सारी चीज़े मैं बता चुका हूँ blind sack का मतलब क्या है की आपका mouth और एक जगह पे है एक जगह से खाता है और एक जगह से आपका exit होता है तो flame cells क्या करती है आपका excretion को काम करती है और excretion जो बहיר निकलता है वो आपका mouth से भाहर निकलेगा ठीक है ठीक है और flame cells को हम किस नाम से जानते हैं बेटा solenocytes के नाम से जानते हैं और यही से बेटा आपका क्या होता है osmo regulation होता है ठीक है न क्योंकि seward marine rotor के अंदर present होता है तो इसलिए body को osmo regulation जो है वो बहुत ज़्यादा जरूरी होता है अगर बेटा इसके nervous system की बात करता हूँ तो जो इसका nervous system होता है बेटा इसमें आपको दो nerve code आपको इस तरीक से parallel चलती हुई दिखाई दे रही है और यह आपस में connect होती है इसलिए इनका जो nervous system है इनको मैं ladder like nervous system भी बोलता हूँ ठीक ना अगर बेटा इनके reproduction की बात करता हूँ तो एक ही organism के अंदर बेटा कई बर दोनों sex present होते हैं इसलिए bisexual बोलते हैं ठीक है काफी complex और well developed है जो fertilization होते को आपको यहाँ पे पैनिस भी दीख रहा होगा और यहाँ पे आपको oviduct भी दीख रही होगी testis भी दीख रही ह तो कहने का मतलब यह है एक organism के अंदर ही दोनों sex आपके present होते हैं और एक होता है बेटा हर्मो फ्रेडाइट जिसमें male भी अंदर ही होता है एक organism के अंदर male भी है और female भी है ऐसा organism जिसके अंदर male भी उसी के अंदर रहता हो female भी उसी के अंदर रहता हो उसको हम बोलते फाइदा यह है अगर खाब कंडिशन आ जाती है तो जो एक बगर होते हैं वो अगर अंदर रहते तो वो शेप रहते हैं भाहर रहेंगे तो उनको खत्रा जादा है ठीड़ा उसके बाद बेटा जो प्लेनेरिया जो आपका हम इनको बेटा प्लेनेरिया के नाम सिर्फ जानते इनके अन्दर डीट आपको देखने को मिलती हैं ठीड़ा हम लोग कुछ एक एक आपको cat вूख करता हैं एक एक आपको फ्लू ठीक ना लीवर फ्लू लीवर फ्लू का आपका क्या है डाट एक फ्लैक्ट वोम है जिसका जो scientific name बेटा वो है fasciola haptica fasciola haptica है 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 ठीक है इसके अंदर बेटा आपको head region दीख रहा होगा यहीं पे इसका hooke होता है जहां पर यह दूसरे की सर्फेस पर चिपकता है हैप्टिका क्यों बोला है क्योंकि लीवर जो है scientific name हैप्टिका से ही वह होता है ठीक है ना और आपका जो सक्क क्योंकि यह ब्लड वगेरा शक करते हैं इसलिए फ्लूक और scientific name में फैशिया ठीक ना जो इसको डिनोट करता है तो बेटा इसके जो है जो आपका लिवर फ्लूक होता है इसकी लाइफ साइकल को कर हम पड़ें तो काफी इंपोर्टेंट लाइफ साइकल है इसके अंदर बेटा दो ओस्ट होते हैं जिनके उपर यह लाइफ अपनी डिपेंड करता है एक बेटा होता है स्नेल और एक होती है बेटा आपकी शीप तो बेटा जो लिवर फ्लूक है जब वो एग ले करता है वोटर के अंदर तो जो एग जो ले करता है इस एग को मैं बोलता हूँ बेटा mayrswho voi mumit us मेरbert त्युआना जो अ muita किसने liver flock ने एग guy किया, एग ले करने से पले जो आपकी stage आई live लोक की ल्रवा की इसको दू आ पूला मिरसीडियुम यह बेटा मिरसीडियुम को कौन ले लता है स्नेयल कि बोड़ी मेंगर कर जाता हैborn के त्रू और यहां पर यह अलाग अलाग लाग तो हमें चेंज होता है पहला sporocyte फिर radia और फिर wasser時 Air rust अरी फिर सरशेरिया के बाद बेटा यह आपका निकल जाता है स्नैल से और किस्मे सल जाता हो अभृट कर जाता है ज्वी ग्रस में जाने के है ठीकि अ एडिल्ट फिलूग बन जाता है ठीक है ठीक है तो इस तरीकेसे बेटा है अपनी जो भाइफ साइकल है यह अपनी लाइफ साइकल है यह क्या करता है अपनी छाइपवक्रा करता है और इसकी वज़े से बेटा जो डीशी密 होती है इसको हम 읽 defect liver, rote, disease यह सिर्खोस्था diseases भी बोलते हैं ठैक है उसके बाद बेटा बात आती है हमारी किसकी आपके blood fluke की blood fluke भी simple इसी तरीके से अपनी life cycle को follow करता है किस तरीके से होता क्या है ये आपका blood fluke है, ठैके जब आपका blood fluke … लेता है तो एक जो है बिटा अपके अर्वा छोड़ छ CT Con स्नेल के अंदर अपनी आगे कि लाई साइकल को पूरा करता और सर्सीरिया लारव जब स्नेल के अंदर यह बन जाता है तो स्नेल इसको भाहर छोड़ देता पानी की अंदर और जब ब पानी जो है वह आपका human being के contact में आता है जैसे मलो आप नदी के किनारे खेल रहे हूँ ठीक है तो उस टाइम पे अगर किनारे आपके contact में आता है तो वो बंधे के अंदर चला जाता है human being के अंदर चला जाता है और वहाँ पर वो किसको effect करता है बेटा आपने आपको mature कर लेता है ठीक है तो इससे बिटा एक disease होती है जिसको मैं बोलता हूँ cytosomasis S T S C H I S T O S O M I A S I C ठीक है Cytosomasis ठीक है या फिर इसको Bilgeria disease भी बोला जाता है ठीक है ठीक है तो इस तरीके से बेटा ये human being के अंदर disease करता है Next आता है बेटा हमारा Tania solium जिसको हम pork tapworm भी बोलते हैं ठीक है pork tapworm भी बोलते हैं इसका बेटा इस तरीके का head होता है ठीक है इस तरीके का head होता है ये दो बंदे के अंदर अपनी life cycle को पूरा करता है एक human being के अंदर और एक बेटा pig बगरा के अंदर जिसके meat बगरा खाई जाती है तो इसके अंदर बेसिकली बेटा क्या होता है ये क्या करता है जो अपने egg को ले करता है इसके egg किसके अंदर जाते है बेटा pig बगरा है जब उसको खा लेता है उसके egg बगरा को तो उससे क्या होता है उसके intestine जो होती है उसके जो muscles बगरा होती है उसमें वो लारव बेटा ग्रो करता है और जब बेटा meat के रूप में इंसान उसको खाता है तो बेटा इंसान के पास सला जाता है और बेटा ये क्या करता है small intestine के अंदर बेटा क्या करने लग जाता है ग्रो करने लग जाता है ठीक ना इससे बेटा हमें कई तरीकी की disease होती है जैसे मालो tenacia, tenacia cystocriosis ठीक ना ये disease बेटा हम लोग आपका जो disease का chapter आएगा उसमें भी हम लोग पढ़ेंगे ठीक ना तो बेटा मैंने आपको तीन वो बताए एक तो आपको बताया liver flow उसकी life cycle बताई एक बताया blood flow उसकी life cycle बताई और एक बताया बेटा tape work ठीक ना तीन जो आपके parasite थे जो parasite के रूप में रहते हैं ठीक है I hope बेटा आप लोग को lecture समन्द में आया होगा ठीक है आज का lecture बेटा इतना ही अगर उसके बाद भी अगर कोई doubt रह जाता है तो आप लोग comment करके बेटा comment box में जरूर लिखेगा okay thank you guys